असलाम अलेकुम आईए आज हम लोग बनाने जा रहे हैं होममेट दही वड़ी इसमें हमने मिलाया है रेट चिली पॉडर टर्मरिक पॉडर सॉल्ट स्वाद अनुसार जिंजर गालिक पेस्ट और ब्रेकिंग सोड़ा इसमें दालकर ये मिस्चर तयार कर लिया है मिस्चर ना जादा पतला होना चाहिए ये मीठा दही है हाफ केजी दही लिया है इसमें हमने हाफ लेटर पानी एट किया है स्वाद अनुसा नम्मक एट और जिंजर गालिक पेस्ट हाफ चमच एट किया है कड़े में कुकिंग ऑईल को हाई फ्लेम में गरम करिए आपको जितने साइज इसका वड़ा चाहिए उतने हिसाब से आप चमच से लेकर वड़ा का पेस्ट डालिए मेडियम फ्लेम पे लाइट ब्रॉन हुए तक पकईए वड़े तयार कर लिए हैं वड़े का कलर ऐसा पर्फेक्ट ब्रॉन होना चाहिए वड़ों को सॉफ्ट होने के लिए नॉर्मल वाटर में टू मिनिट्स के लिए रखिए इसे सॉफ्ट और बॉंसी होते हैं करें में दो टी स्पून तेल डालिए वन टी स्पून जीरा डालिए और कर्या पके पते थोड़े दालकर लाइट ब्रॉन हुए तक पकईए तेल में बगार आने के बाद फ्लेम आफ करके हाफ टी स्पूल तर्मरिक पॉडर आट करें बगार को दही में आट करें और अच्छे से मिक्स कर लिजिए फिर अराम से एक एक वड़ा दही में दालिए लो हमने त्यार कर लिया है दही वड़ा परे ओे एक दो खिता है